Hey guys, welcome to our channel. My name is Afsar and you watching technical Afsar YouTube channel. तो गाइस आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरीके से अपने Instagram account को परमानेंटली डिलीट कर सकते हैं। तो गाइस इससे पहले मैंने वीडियो बनाया था जहां पर मैंने आपको बताया था कि आप किस तरीके से अपने Instagram account को टेम्परेरीली डिसेबल या फिर डीएक्टिवेट कर सकते हैं, जिसके मदद से आपका जो Instagram है वो बाकी लोगों को नहीं दिखेगा और आप कुछ टाइम के लिए Instagram के ऊपर ब्रेक ले सकते हैं। बट काफ़ी सारे लोग चाहते हैं कि वो अपने Instagram account को डिलीट कर दे, क्योंकि उन्हें Instagram को कंटिन्यू नहीं करना होता, या फिर वो किसी से परेशान हो जाते हैं, या फिर वो अपने Instagram को यूज़ नहीं करना चाहते, जो भी उनका रीज़न होगा वो हो सकता है। तो यहाँ पर क्या हुआ है, Instagram के ऊपर अब जो सेटिंग्स है वो अभी चेंज हो चुकी है। पहले आप Instagram के ऊपर कभी भी अगर आपको अपने अकाउंट को डिलीट अगर करना होता तो बहुत सिंपल सा ऑप्शन था। वैसे तो देखिए Instagram के ऊपर कोई भी ऊपर ऑप्शन नहीं है। Instagram के अंदर अगर आपको अपने अकाउंट को डिलीट करना है तो बहुत अंदर जाना पड़ेगा, बहुत बहुत सारी सेटिंग्स है, उसके बाद ही आपको Instagram का डिलीट वाला पेज मिलेगा। तो अब मैं आपको बताता हूँ कि आपको किस तरीके से कहाँ कहाँ पर वो ऑप्शन मिलने वाले हैं। तो अगर सबसे पहले आपको अपने Instagram को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको अपने प्रोफाइल के ऊपर क्लिक करना है। प्रोफाइल के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको थ्री लाइन के ऊपर क्लिक करना है। फिर आपको सेटिंग के ऊपर आ जाना है। सेटिंग के ऊपर आने के बाद यहाँ पर आपको हेल्प का ऑप्शन देखने को मिलता है, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। फिर आपको यहाँ पर हेल्प सेंटर के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। अब ये ऑटोमेटिकली यहाँ पर आपके किसी भी एक ब्राउज़र के थ्रू आपको Instagram के डेस्कटॉप मोड के ऊपर पहुँचा देगा। तो यहाँ पर भी हम आ चुके हैं। अब देखिए यहाँ पर जो पूरी तरीके से जो ऑप्शन है वो चेंज हो चुके हैं। जैसे मैंने आपको बताया कि Instagram के ऊपर आपको सामने जो Instagram के एप्लीकेशन है वहाँ पर कोई भी आपको डिलीट का ऑप्शन नहीं मिलता है। तो हम यहाँ से अपने अकाउंट को डिलीट करेंगे। तो गाइस यहाँ पर आपको नीचे आना है एंड यहाँ पर आपको जो दिख रहा है व्हाट्स ट्रेंडिंग, तो इस सेक्शन के अंदर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलता है। देखिए यहाँ पर भी डायरेक्टली डिलीट लिखा हुआ नहीं है, ना ही डिलीट का ऑप्शन है, क्योंकि Instagram नहीं चाहता है कि उसके जो अकाउंट्स है वो डिलीट हो। ओके, क्योंकि वो चाहता है कि उसका यूजर बेस बढ़े, इसलिए वो डिलीट का ऑप्शन इतने ऊपर नहीं देता है। तो यहाँ पर आपको मिलता है taking a break from Instagram, जो कि आपको व्हाट्स ट्रेंडिंग में थर्ड नंबर का ऑप्शन है, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपके पास एक पेज ओपन हो जाता है। पेज ओपन होने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं डिलीट your account. अब यहाँ पर भी आपको डायरेक्टली डिलीट का ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है। आप देख सकते हैं कि आपको ऊपर देखने को मिल रहा है how do I temporarily disable my Instagram account, how do I delete my Instagram account. तो ये वो ऑप्शन है जहां से आप अपने Instagram account को डिलीट कर सकते हैं, या फिर अगर आप टेम्परेरीली डिसेबल अगर करना चाहते हो तो ऊपर के ऑप्शन के साथ जा सकते हैं। तो अभी हम हमारे अकाउंट को परमानेंटली डिलीट करेंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप how do I delete my Instagram account, आपको इस सेकंड नंबर वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। उसके ऊपर क्लिक करने के बाद भी यहाँ पर आपको यही बताएगा कि आप थोड़ा ब्रेक ले लो या फिर आप अपने अकाउंट को टेम्परेरीली डिसेबल कर दो, बल्कि आप डिलीट मत करो, क्योंकि Instagram यही कहेगा आपको कि आप अपने अकाउंट को डिलीट मत करो। बट गाइस यहाँ पर आपको अगर डिलीट ही करना है तो आप नीचे एक ऑप्शन आपको जो नंबर देखने को मिलता है वन नंबर, तो go to the delete your account page का एक आपका ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर जो ब्लू वाली लिंक है आपको डिलीट your account के ऊपर क्लिक करना है।
उसके बाद यहाँ पर आपके पास डिलीट का पेज ओपन होने से पहले एक ब्राउज़र आपको पूछेगा कि आपको किस ब्राउज़र के अंदर जाना है। तो यहाँ पर आप अपना फेवरेट ब्राउज़र या फिर जो भी आपका ब्राउज़र है आप उसको सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर सिंपली क्रोम सेलेक्ट कर लिया है। अब उसके बाद आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मेरा डिलीट योर अकाउंट का पेज आ चुका है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर जो दिख रहा है why do why do you want to delete Afsar Shah sixty. तो अब यहाँ पर हमें एक रीज़न डालना है, तो हमें सिंपली इस एरो के ऊपर क्लिक करना है। एरो के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो भी आपका Instagram account delete करने का रीज़न है वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। बट मैं यहाँ पर इसको जस्ट ट्राई कर रहा हूँ, तो मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, समथिंग एल्स। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे अपना पासवर्ड री एंटर करना है, आपका जो भी अकाउंट का पासवर्ड है उसको आपको यहाँ पर डालना है। तो मैं यहाँ पर एक पासवर्ड डाल देता हूँ। उसके बाद आप नीचे देख देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको ब्लू कलर के अंदर डिलीट अफसर शाह सिक्सटी लिखा हुआ दिख रहा है। तो यहाँ पर क्लिक करके अब मैं अपने अकाउंट को डिलीट कर सकता हूँ। बट गाइस यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज़ एंड सोचने वाली एंड देखने वाली बात यह है कि अगर आप अपने Instagram account को डिलीट करते हैं तो वो तुरंत डिलीट नहीं होता है, बल्कि यहाँ पर आपको एक महीने का टाइम दिया जाता है। एक महीने के बाद आपका अकाउंट डिलीट होगा, बट एक महीने तक आपका अकाउंट हिडन रहेगा, किसी को भी शो नहीं होगा। अगर एक महीने के अंदर हो सकता है कि आपका मूड बदले या फिर आप अपने Instagram account को फिर से वापस अगर यूज़ करना चाहे तो आप कर सकते हैं। उसके लिए आपको कुछ भी नहीं करना है। अगर आपने डिलीटिंग वाली प्रोसेस कंप्लीट कर भी ली है तो उसके बाद सिंपली आप अपने Instagram को अपने पासवर्ड एंड ईमेल आईडी से लॉगिन करेंगे एंड उसके बाद ऑटोमेटिकली आपका Instagram चलने लगेगा, आपको डिलीट वाला प्रॉब्लम नहीं होगा। तो यहाँ पर अभी आप देख सकते हैं कि आज की जो डेट है वो है 24 अप्रैल एंड यहाँ पर मेरा जो Instagram का अकाउंट जो डिलीट होगा वो होगा मई 24 2021। तो यहाँ पर एक महीने का हमें टाइम मिलता है। एक महीना इसलिए होता है कि ताकि आपका जो माइंड है, आपके माइंड में आपको अगर लगे कि हाँ ठीक है हमें अपने अकाउंट को वापस ले लेना चाहिए, तो यहाँ से आप ले सकते हैं। तो ये वो प्रोसेस है। अब आपको सिंपली यहाँ पर डिलीट अपने यूज़र नेम के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद आप जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपको फिर से ये कंफर्म करेगा कि आपको सच में अपने अकाउंट को डिलीट करना है। अगर आपको करना है तो आप ओके कर सकते हैं, अगर नहीं करना है तो आप कैंसिल कर सकते हैं। तो गाइस मैं यहाँ पर आपको सिर्फ डेमो बता रहा हूँ, इसलिए मैं यहाँ पर अपने अकाउंट को डिलीट नहीं करूँगा, मैं इसको सिंपली कैंसिल कर देता हूँ। तो ये है वो पूरी प्रोसेस जिसकी मदद से आप अपने Instagram account को बहुत ही आसानी से डिलीट कर सकते हैं, new method, new feature and new यहाँ पर ऑप्शन के साथ में। अगर आपको कोई भी इसके अलावा अगर दिक्कत होती है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स के अंदर मुझे पूछ सकते हैं, या फिर अगर आपको ज़्यादा सीरियस अगर कुछ बात करना है या फिर अगर आपके कुछ समझ में नहीं अगर आ रहा तो आप Instagram के ऊपर आकर मुझे डीएम कर सकते हैं। सो गाइस होप करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। अगर आप चैनल के ऊपर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि इसी तरीके की इंटरेस्टिंग एंड हेल्पफुल वीडियोज़ मैं आप लोगों के लिए डेली लाता रहता हूँ। And thanks for watching, bye bye.